स्वागत है आपका Sports Hour पर। मेरा नाम है आकाश और जुड़ गए हमारे स्पेशल एडिशन शो जो कि है टॉप पिक्स। इस बार ये सेगमेंट है इंडियन फास्ट बॉलर्स का। देखिए, हर टीम को एक क्वालिटी इंडियन फास्ट बॉलर चाहिए, चाहे वो केकेआर है जिन्होंने अपना एक अच्छा खासा लॉट हटा दिया है फास्ट बॉलिंग ग्रुप का, चाहे आप बात कर लीजिए, देखिए मुंबई को एक क्वालिटी पेसर वहां पर चाहिए, इंडियन फास्ट बॉलर्स की एक हैवी डिमांड रहेगी। और आप बाकी फ्रेंचाइजीज की भी आप बात कर लीजिए, गुजरात ने भी अपने अच्छे खासे बॉलर्स निकाले हैं, मावी रिलीज कर दिए, एंड then आपके पास यश दयाल हैं। सो भाई इन बॉलर्स की चर्चा करेंगे जो बेस्ट पिक हो सकते हैं, जिन पर तगड़ी अच्छी खासी बोली लग सकती है। उसमें नाम शुमार है हर्षल पटेल का, Umesh Yadav veteran Indian fast bowler, उसमें नाम याद आएगा शार्दुल ठाकुर। देखिए शार्दुल ठाकुर मोर लाइक का ऑलराउंड ऑप्शन, लेकिन प्रोमिनेंटली एक वो फास्ट बॉलिंग ऑप्शन ही है, एंड then आपको वो बैटिंग अच्छी खासी करके दे सकते हैं, वो है। लेकिन हाँ, शार्दुल ठाकुर भी टॉप पिक्स में से रहेंगे। कुछ यंगस्टर्स की भी चर्चा करेंगे, कार्तिक त्यागी, शिवम मावी, कुछ ऐसे सरप्राइज एडिशन की भी बात कर, सरप्राइज नेम्स की भी बात करेंगे कि जो थोड़ा सा सरप्राइज यहां पर कर सकते हैं। चेतन साकरिया भी आपके पास होंगे और आपके पास और भी बाकी ऑप्शंस होंगे। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं जी जो सबसे टॉप पिक हो सकते हैं। देखिए हर्षल पटेल, हर्षल पटेल ने बड़ी जबरदस्त परफॉर्मेंसेस दी हैं आरसीबी के लिए। भाई चिन्नास्वामी के अगर आप स्टेडियम, चिन्नास्वामी स्टेडियम की आप बात कर रहे हो, वहां पर बॉलर्स के लिए केवल कुटाई खाने का एक, एक आप कह सकते हो उनके लिए कुटाई खाने का ज्यादा काम होता है, क्योंकि बहुत छोटा ग्राउंड है, वहां पर पिटाई बहुत होती है। लेकिन हर्षल पटेल ने वहां पर भी जबरदस्त परफॉर्मेंसेस दी हुई हैं। वो तीस तीस विकेटें खींचना, अब भाई एक आध उनकी खराब आउटिंग आ गई, एक सीजन खराब हो गया, तो इससे वो खराब बॉलर नहीं हो जाते। स्पेशली आप देखिए कि जो उनके मतलब के ट्रैक्स हैं, चाहे आप चेपॉक की बात कर लीजिए, चाहे आप इकाना की बात कर लीजिए एलएसजी, चाहे आप केकेआर ईडन गार्डन्स की बात कर लीजिए, अगर इस बार वो वैसी विकेटें बनती हैं। हर्षल पटेल जहां बॉल ग्रिप करता है, आप कह सकते हैं रुकता है, होल्ड करता है, वहां पर एक मैच विनिंग बॉलर है। तो कहीं ना कहीं सीएसके, केकेआर भाई इनको टारगेट कर सकती है। I won't be surprised even LSG, even Gujarat आपको टारगेट कर सकती हैं। तो हर्षल पटेल है जिनके नाम की चर्चा उतनी नहीं हो रही है, बट you will see कि भाई इस खिलाड़ी पर अच्छा खासा दाव लगेगा। इंडिया खेला हुआ बंदा, और जो थोड़ा सा आप कह सकते हैं कि वो लाइमलाइट से दूर हो गया है, लेकिन he has done really good in IPL, one of the best performances उसने दी है एक सीजन की। हम सबको याद आएगा कि पर्पल पटेल उनका नाम हो गया था हर्षल पटेल की जगह। सो let's see कि इस बार उन पर किस तरीके की बोली लगती है। Definitely one of the top picks. अगले नाम की चर्चा करेंगे उमेश यादव। भाई केकेआर की तरफ से हमने देखा है, आरसीबी की तरफ से हमने देखा है, अप फ्रंट विकेटें लेने वाला एक फास्ट बॉलर जो अप फ्रंट शुरुआती छह ओवरों में ही अपने तीन ओवर का स्पेल करके मैच एक तरफा कर देता है। उमेश यादव का जो एक्सपीरियंस है भाई, हर, हर कैप्टन उनको इस तरीके से यूज करता है, विकेट टेकर, अप फ्रंट ही भाई गेम खत्म करके दे दो। तो इस तरीके के बॉलर्स को बहुत सारी टीमों की नीड है। गुजरात की आप बात कर लीजिए, उन्होंने अपने प्रीमियर फास्ट बॉलर्स को निकाला है। चाहे आप केकेआर की बात कर लीजिए, अगेन केकेआर में वापस आ सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं हो जाएगी। और आपके पास मुंबई के पास भी एक अच्छा खासा ऑप्शन है, आप वापस आरसीबी जा सकते हो। तो ये सारी franchises Indian quality fast bowlers को टारगेट करेंगे और आपके पास वो बड़ी रेयर सी, बहुत ही रेयर लिस्ट है या रेयर प्लेयर्स की वो एक श्रेणी है जिसमें से आप इन तरीके के खिलाड़ियों को निकाल सकते हो और उसमें आप कह सकते हैं कि भाई उमेश यादव डेफिनेटली एक बड़े दावेदार होंगे, बड़े कंटेंडर होंगे कि इनके ऊपर अच्छे खासे पैसे वहां पर खर्चे जाएं, क्वालिटी बैठ होंगी। लेट्स सी क्या वो टॉप पिक हो पाते हैं। अगला नाम जी शार्दुल ठाकुर, आप कह सकते हैं लॉर्ड शार्दुल ठाकुर उन्हें कहा जाता है और बड़े ही आप कह सकते हैं वो मैजिक ट्रिक्स उनके पास हैं, क्या है, लेकिन हमेशा he has that knack of taking wickets, crucial wickets. तो कहीं ना कहीं शार्दुल ठाकुर पर अच्छी खासी बोली लगती है। चाहे जब हमने केकेआर की तरफ से भी देखा था, केकेआर ने अच्छे खासे पैसे दिए थे उनको जब ट्रेड किया था, एंड चाहे आप दिल्ली की बात कर लीजिए, सीएसके से तो हमने देखी उनकी लेगेसी रही है। तो क्या सीएसके वापस जाएगी? क्या सीएसके वापस से शार्दुल पर कैश इन करेगी? क्या आरसीबी जो उन्होंने बॉलर्स रिलीज करे हैं उनकी वहां पर खाना पूर्ति करेगी? क्योंकि Shardul Thakur along with a quality bowler वो आपको बैटिंग भी करके देते हैं। तो आई थिंक ये उनको और ज्यादा एक बड़ा दावेदार बनाता है कि इन सब में सबसे ज्यादा पैसा उन पर खर्चा जाए। तो शार्दुल ठाकुर आपके पास एक और ऑप्शन हो गए। अब आते हैं यंगस्टर्स पर। शिवम मावी ने बड़ी जबरदस्त परफॉर्मेंसेस दी हैं। शिवम मावी को आप कभी भी डिस्कार्ड नहीं कर सकते। यंग फास्ट बॉलर्स की तरफ हर फ्रेंचाइजी जाना चाहती है, चाहे वो आरसीबी है, चाहे वो सीएसके है, केकेआर है। तो मुझे नहीं लगता मैं बहुत ज्यादा सरप्राइज होऊंगा कि अगर वो इंडियन फास्ट बॉलर्स में से सबसे ज्यादा पैसों में जाएं, उस, उस लॉट में रहे टॉप टू टॉप तीन में, क्योंकि भाई एक ऐसा फास्ट बॉलर जो आपको अपफ्रंट भी विकेटें लेकर देता है और जो डेथ में भी बॉलिंग कर सकता है, वो उसने इंडिया की तरफ से भी करके दिखाया, जिसके बाद वो बहुत ज्यादा पॉपुलर हो गया था। 140-45 पर ऑपरेट करता है। तो मुझे लगता है शिवम मावी जरूर टॉप पिक होंगे। इसमें आखिरी नाम आता है जी लिस्ट में कार्तिक त्यागी का। 145-150 की स्पीड पर बॉलिंग करने वाला ये Indian Pacer कहीं ना कहीं अपने पेस से तो धमाल मचा ही चुका है और सबको अंदाजा है कि आगे जाकर ये और ज्यादा शार्प होगा। तो कहीं ना कहीं इंडिया के लिए एक ब्राइट प्रोस्पेक्ट है और एक फ्रेंचाइजी के लिए भी एक ब्राइट प्रोस्पेक्ट हो सकते हैं। हमने आरआर की तरफ से, राजस्थान की तरफ से वो चीजें देखी हैं, शायद हमने सनराइजर्स, सनराइजर्स की तरफ से वो चीजें नहीं देखी, लेकिन एज ऑफ नाउ ये माना जा रहा है Kartik Tyagi is definitely on the radar. और दुनिया भर जो इतने भी वो फ्रेंचाइजी, सभी लोगों की नजरें हैं कि भाई ये इंडियन फास्ट बॉलर पर इस बार किस तरीके से दाव लगेगा। Definitely one of the top picks. फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जय हिंद, जय भारत।